सनातन धर्म में भगवान विष्णु को सृष्टि के पालनकर्ता के रूप में पूजा जाता है और समय समय पर वे धरती पर अवतार लेकर धर्म की स्थापना करते हैं। अब तक वे नौ अवतार ले चुके हैं और कहा जाता है कि उनका दसवां अवतार कलयुग के अंत में कल्कि के रूप में होगा। कल्कि अवतार का उद्देश्य इस धरती से अधर्म का नाश करना और धर्म की पुनः स्थापना करना होगा। शास्त्रों और पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु कलयुग के अंत में कल्कि के रूप में प्रकट होंगे। कलयुग जो वर्तमान युग है, में अधर्म, अनाचार और भ्रष्टाचार की सीमा बढ़ती जाएगी और जब यह अपने चरम पर पहुंचेगा तब भगवान कल्कि का प्रकट होना निश्चित है। भविष्य पुराण और अन्य हिंदू शास्त्रों में इस बात का वर्णन किया गया है कि कल्कि अवतार कैसे और कब होगा। माना जाता है कि जब कलयुग अपने अंतिम चरण में पहुंच जाएगा तब मानवता पूरी तरह से अपने नैतिक मूल्यों को भूल चुकी होगी और तब समाज में पूरी तरह से अराजकता का माहौल होगा। कल्कि अवतार का उद्देश्य इस अराजकता और अधर्म को समाप्त करना होगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान कल्कि एक घोड़े पर सवार होकर प्रकट होंगे और उनके हाथों में एक तलवार होगी। वह पापियों और दुष्टों का संहार करेंगे और पुनः धर्म की स्थापना करेंगे। इस अवतार के बाद धरती पर सत्य और धर्म का युग फिर से शुरू होगा, जिसे सतयुग कहा जाता है। सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग और कलयुग चार युगों के इस चक्र में भगवान कल्कि का अवतार कलयुग के अंत में होगा और इसके बाद फिर से सतयुग की शुरुआत होगी। इस प्रकार यह भी माना जाता है कि युगों का चक्र हमेशा चलता रहता है और धर्म अधर्म के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए भगवान विष्णु अपने अवतारों के माध्यम से इस सृष्टि की देखरेख करते हैं। कल्कि अवतार का समय निश्चित रूप से कब होगा इस बारे में कोई स्पष्ट तिथि नहीं है, लेकिन शास्त्रों में यह कहा गया है कि जब अधर्म की सीमा पार हो जाएगी और धर्म का कोई नामो निशान नहीं बचेगा तभी भगवान कल्कि का प्रकट होना संभव है। कुछ लोग यह भी मानते हैं कि कल्कि का अवतार उस समय होगा जब समाज पूरी तरह से तकनीकी युग में प्रवेश कर चुका होगा और मानवता पूरी तरह से नैतिकता और धर्म से दूर हो चुकी होगी। यह अवतार न केवल अधर्म का नाश करेगा बल्कि एक नए युग की शुरुआत भी करेगा, जहां हर कोई धर्म सत्य और सदाचार के मार्ग पर चलेगा। भगवान कल्कि का अवतार एक चेतावनी भी है कि अगर मनुष्य अपने कर्मों को नहीं सुधारता तो अधर्म की बढ़ती प्रवृत्ति समाज का पतन कर देगी। यह संदेश हमें प्रेरित करता है कि हमें अपने जीवन में धर्म और नैतिकता का पालन करना चाहिए ताकि समाज में संतुलन बना रहे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें और चैनल को डोट सब्सक्राइब करना ना भूलें।